नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप। मैं आपके साथ अखिल गुप्ता। आईपीएल 2024 में बुधवार को दिल्ली वर्सेस दिल्ली होने वाला है। अब दिल्ली का सामना दिल्ली से, आप थोड़ा कंफ्यूज हो गए होंगे, लेकिन ये बात सच है। दरअसल दिल्ली कैपिटल्स का सामना होगा कोलकाता नाइट राइडर्स से, लेकिन केकेआर की टीम में कौन है? केकेआर की टीम का मेंटोर है गौतम गंभीर, जो कि दिल्ली के रहने वाले हैं और पहले दिल्ली के लिए खेल भी चुके हैं। और केकेआर के कप्तान है श्रेयस अय्यर, जिन्होंने अपने आईपीएल करियर की शुरुआत दिल्ली कैपिटल्स के लिए ही की थी। तो हुआ ना डीडी वर्सेस डीडी, यानी कि दिल्ली का सामना दिल्ली से होने वाला है। खैर कंफ्यूजन नहीं करते हैं, दिल्ली का सामना होगा कोलकाता नाइट राइडर्स से। यह मुकाबला खेला जाएगा विशाखापट्टनम में, यानी कि ACA-VDCA cricket stadium में। अब इस मैच की पिच कैसी होगी, मैच के दौरान मौसम का हाल कैसा रहेगा, बुधवार को विशाखापट्टनम का हाल कैसा रहेगा मौसम का, दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन क्या होंगी, हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स का, उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे मैच प्रेडिक्शन की, फैंटेसी टिप्स भी आपको देंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से News Nation को और News Nation स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि पूरे IPL news nation presents Okinawa champions की जंग आपको यहीं देखने को मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं Delhi Capitals versus Kolkata Knight Riders के मैच की pitch report की। यह मुकाबला विशाखापट्टनम के ACA-VDCA cricket stadium में खेला जाएगा। इस मैदान पर दिल्ली और चेन्नई के बीच भी एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला था। यहाँ की पिच सपाट और बल्लेबाजी के अनुकूल है। गेंदबाजों को विकेट निकालने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। अब तक इस मैदान पर कुल 14 टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं, जिनमें से सात मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते, जबकि सात में टारगेट का पीछा करने वाली टीम को जीत नसीब हुई। दिल्ली और चेन्नई के बीच इस मैदान पर एक हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिला था, जहां पर विंटेज एम एस धोनी भी नजर आए थे। धोनी ने केवल 16 गेंदों पर 37 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली थी। हालांकि मैच में दिल्ली को जीत मिली, दिल्ली ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन कंक्लूजन ये निकला कि मैच में रनों की बारिश देखने को मिली। ऐसे में दिल्ली कैपिटल्स और केकेआर के मैच में भी एक हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिल सकता है। गेंद और बल्ले के बीच जबरदस्त जंग देखने को मिल सकती है। अब बात कर लेते हैं कि दिल्ली और केकेआर के मैच के दौरान मौसम का हाल कैसा रहेगा। कहीं बारिश मैच के मजे को किरकिरा तो नहीं करने वाली है, कहीं बारिश मैच पर खराब तो नहीं करेगी। अब देखते हैं कि बुधवार को विशाखापट्टनम का मौसम क्या कहता है। बुधवार 3 अप्रैल विशाखापट्टनम का मौसम काफ़ी गर्म और उमस भरा रहेगा। शाम को तापमान 30 डिग्री के आसपास रहने की उम्मीद है। बारिश की दूर से दूर तक कोई संभावना नहीं है। हालांकि ह्यूमिडिटी का स्तर 80% के आसपास रहेगा। यानी कि बुधवार को विशाखापट्टनम में बारिश की कोई संभावना नहीं है, लेकिन दिल्ली के पास धुरंधर खिलाड़ी मौजूद हैं। केकेआर के पास भी आंद्रे रसल हैं, सुनील नरेन हैं, श्रेयस अय्यर है, वेंकटेश अय्यर हैं, यानी कि रनों की बारिश तो होगी, बारिश होगी चौके और छक्कों की बारिश होगी रनों की, यानी कि मुकाबला काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड की। हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है दिल्ली कैपिटल्स और केकेआर का आईपीएल हिस्ट्री में अब तक कुल कितनी बार आमना सामना हुआ है और किसका पलड़ा भारी है, चलिए देखते हैं head to head records. DC versus KKR IPL head to head record की बात करें तो दोनों टीमों के बीच अब तक कुल बत्तीस मुकाबले खेले गए, जिनमें दिल्ली ने पंद्रह मैच जीते जबकि कोलकाता को सोलह में जीत मिली। एक मुकाबला बिना किसी रिजल्ट के खत्म हुआ था। अब बत्तीस में से पंद्रह मैच दिल्ली ने जीते हैं, सोलह मैच केकेआर ने जीते हैं, यानी कि विनिंग रेशो दोनों टीमों का ऑलमोस्ट इक्वल रहा है। दोनों में से किसी भी टीम को आप ये नहीं कह सकते कि इसका पलड़ा भारी है, उसका पलड़ा कमज़ोर है। दोनों टीमों का head to head record almost equal है, यानी कि इस मैच में भी केकेआर और दिल्ली किसी को भी हॉट फेवरेट नहीं माना जा सकता। एक बात तो तय है कि रोमांचक मुकाबला होने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन की। चूंकि केकेआर शानदार फॉर्म में है, दो मैच खेले हैं, दोनों जीते हैं। दिल्ली ने शुरुआत के दो मैच हारे थे, लेकिन अब टीम शायद जीत की लय पकड़ चुकी है। पिछला मैच टीम ने जीता था, सीएसके को बीस रन से हराया था। ऐसे में प्लेइंग इलेवन में बदलाव की गुंजाइश बहुत कम नजर आती है, लेकिन फिर भी देखते हैं डीसी की संभावित playing eleven. Prithvi Shaw, David Warner, Mitchell Marsh, Rishabh Pant wicket keeper और कप्तान, Tristan Stubbs, Abhishek Porel, Axar Patel, Anrich Nortje, Mukesh Kumar, Ishant Sharma और खलील अहमद। पिछले मैच में दिल्ली कैपिटल्स ने वाकई में अच्छा क्रिकेट खेला। जैसे कि हमने पहले भी कहा था कि दिल्ली की टीम लगातार दो मुकाबले हार चुकी है, ऐसे में उनको पृथ्वी शॉ की प्लेइंग इलेवन में वापसी करानी पड़ेगी। पृथ्वी शॉ की वापसी हुई और उन्होंने पहले विकेट के लिए डेविड वार्नर के साथ मिलकर लगभग शत की साझेदारी भी की। दोनों ओपनर्स का बल्ला भी चला। ऐसे में इस मैच में भी यही ओपनिंग जोड़ी दिल्ली को शुरुआत देती हुई नजर आ सकती है। प्लेइंग इलेवन में बदलाव की कोई गुंजाइश नहीं है। बात अगर केकेआर के संभावित प्लेइंग इलेवन की करें, Phil Salt wicket keeper, Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer कप्तान, Ramandeep Singh, Rinku Singh, Andre Russell, Sunil Narine, Mitchell Starc, Anukul Roy, Harshit Rana और वरुण चक्रवर्ती। केकेआर की टीम भी शायद ही प्लेइंग इलेवन में कोई बदलाव करेगी, क्योंकि टीम ने दो मैच खेले हैं और दोनों में ही जीत हासिल की है। टीम शानदार लय में है। तो चलिए अब मैच प्रेडिक्शन की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सी टीम थोड़ी मजबूत नजर आती है इस मैच को लेकर और किस टीम में क्या कमजोरियां हैं। अगर दिल्ली कैपिटल्स की बात करें, चूंकि वो मेज़बान है, तो सबसे पहले उन्हीं की बात कर लेते हैं। टीम कह सकते हैं कि अच्छी लय में नजर आई थी सीएसके के खिलाफ। हालांकि डेथ ओवर्स में जब एम एस धोनी बल्लेबाजी के लिए आए तब टीम का मोमेंटम एकदम बिगड़ चुका था। हर एक गेंदबाज अपनी लय से भटकता हुआ नजर आया। खलील अहमद जिन्होंने शुरुआत के तीन मैचों में अच्छी गेंदबाजी की, इकोनॉमिकल भी रहे, विकेट भी चटकाए, लेकिन डेथ ओवर में वो काफ़ी रन लुटाते हुए नजर आए। अक्षर पटेल की पिटाई हुई, ईशांत शर्मा की डेथ ओवर में पिटाई हुई। तो दिल्ली की कमजोरी डेथ बॉलिंग का आप कह सकते हैं कि दिल्ली का जो बॉलिंग लाइनअप है वो डेथ बॉलिंग के लिए थोड़ा कमज़ोर नजर आ रहा है। अक्षर पटेल थोड़ा इकोनॉमिकल ज़रूर रहे हैं, रन उन्होंने बीस, पच्चीस, तेईस ऐसे खर्च किए हैं, लेकिन विकेट उनको केवल एक दो मिले हैं। ऐसे में अक्षर पटेल को विकेट्स भी लेने पड़ेंगे। कुलदीप यादव के अंदर भी वो लय अभी तक नजर नहीं आई है। हालांकि जब आईपीएल शुरू हुआ था तब मैंने कहा था कि इस सीजन पर्पल कैप होल्डर हो सकते हैं कुलदीप यादव, लेकिन अभी तक उस लय में नजर नहीं आए। जिस तरीके की बॉलिंग युजवेंद्र चहल ने आरआर के लिए की है, बाकी अन्य गेंदबाजों ने अपनी टीमों के लिए की है, वो अभी तक दिल्ली की ओर से देखने को नहीं मिली है। कुलदीप यादव का वो विंटेज कुलदीप यादव अभी कहीं ना कहीं गायब हैं। चाइनामैन कुलदीप यादव अभी तक वो लय में नज़र नहीं आए हैं। उसके अलावा बात करें एनरिक नॉर्किया की, उनकी भी ज़बरदस्त पिटाई हुई पिछले मैच में। तो एम एस धोनी ने भाई बीस रन अकेले उनके आखिरी ओवर में कूट दिया था, उनको दो छक्के लगाए थे, दो चौके लगाए थे। आखिरी गेंद पर भी उनकी ओवर की छक्का देखने को मिला था, जो कि एम एस धोनी ने एक लंबा छक्का लगाया था। तो एनरिच नोकिया की इस सीज़न अभी तक काफ़ी पिटाई हुई है। हालांकि टीम के लिए अच्छी बात यह है कि डेविड वार्नर अपनी लय हासिल कर चुके हैं। आरआर के खिलाफ उनके बल्ले से उनचास रन निकले थे। सीएसके के खिलाफ उन्होंने 50 प्लस स्कोर किया, हाफ सेंचुरी लगाई। पृथ्वी शॉ ने अच्छा शुरुआत दिया टीम को। उसके अलावा अभिषेक पोरल डेथ में फिनिश अच्छा कर रहे हैं, डेथ में आकर अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। और ऋषभ पंत शुरुआत के दो मैचों में स्टार्ट अच्छा मिला था, लेकिन बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन सीएसके के खिलाफ उन्होंने भी इक्यावन रनों की तेज तरार पारी खेली थी। यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम संतुलित तो है, लेकिन अगर डेथ बॉलिंग की थोड़ी सी और स्ट्रांग हो जाए तो इस टीम को हराना वाकई में चुनौतीपूर्ण हो सकता है। लेकिन बात अगर कोलकाता नाइट राइडर्स की करें तो जब से इस टीम में गौतम गंभीर की वापसी हुई है, जब से गंभीर इस टीम के मेंटोर बने हैं, ऐसा लगता है कि इस वो टीम के मेंटोर नहीं बल्कि टीम के कप्तान भी हैं, क्योंकि 2012 और 2014 वाली KKR की टीम एक बार फिर से नजर आती है। याद कीजिए 2012 और 2014 में गौतम गंभीर की कप्तानी में कोलकाता नाइट राइडर्स ने आईपीएल का खिताब जीता था। लगातार तीन साल में टीम दो बार ट्रॉफी जीतने में सफल रही थी और जब से गौतम गंभीर टीम के साथ जुड़े हैं वही पुरानी रणनीतियां नजर आ रही है। सुनील नरेन का ओपन करना, आंद्रे रसल के ऊपर कॉन्फिडेंस दिखाना, वो मैच फिनिश भी कर रहे हैं, लंबे लंबे छक्के भी लगा रहे हैं और विकेट्स भी लेके दे रहे हैं। उसके अलावा टीम वेंकटेश अय्यर पर दाव खेल रही है, उनको नंबर तीन पर एक प्रमुख स्लॉट दिया गया है जहां पर वो मैच फिनिश भी कर रहे हैं, अच्छी लय में नजर भी आ रहे हैं। पिछले मैच में आरसीबी के खिलाफ टीम ने चिन्ना स्वामी में मैच जीता था। पहली इस सीजन की पहली टीम बनी थी जिसने मेहमान होते हुए होस्ट टीम को हराया था। और वाकई में जिस मैच उस मैच में वेंकटेश अय्यर ने अच्छी बल्लेबाजी की और श्रेयस अय्यर कप्तान थे, एक एंकर रोल प्ले करते हुए नजर आए। कोई हड़बड़ाहट नहीं दिखाई, वो जानते थे कि दूसरे छोर से नॉन स्टॉप चौके छक्कों की बारिश हो रही है और वो अपने छोर को पकड़ कर रखे करे, संभल कर बल्लेबाजी की, सिंगल डबल में कन्वर्ट करते रहे और रन रेट को उन्होंने गिरने नहीं दिया। KKR को एक शानदार मैच जिताया था, तो श्रेयस अय्यर की बल्लेबाजी भी अब तक इस सीजन में काबिल तारीफ रही है। हालांकि सुनील नरेन ने बल्लेबाजी तो अच्छी की है, ओपनिंग अच्छी की है, लेकिन विकेट्स अभी तक नहीं चटका पाए हैं। वरुण चक्रवर्ती की भी खासी पिटाई देखने को मिली है और मिचेल स्टार्क, ऑलमोस्ट टीम ने 25 करोड़ रुपए में मिचेल स्टार्क को खरीदा था, चौबीस दशमलव पिछहत्तर करोड़ रुपए दिए थे, लेकिन एसआरएच के खिलाफ कोई विकेट नहीं मिला और इक्यावन रन खर्च कर दिए। आरसीबी के खिलाफ भी मिचेल स्टार्क ने चार ओवर में सैंतालीस रन खर्च किए, यानी कि अब तक दो मैचों में मिचेल स्टार्क बिना किसी विकेट के 25 करोड़ वाले हैशटैग, मतलब 25 करोड़ का जो प्राइस टैग उनके ऊपर लगा हुआ है, आठ ओवर में सौ रन खर्च कर चुके हैं। जबरदस्त उनकी पिटाई हो रही है, लेकिन अभी तक एक विकेट की तलाश है। पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है कि इस मैच में मिचेल स्टार्क चलने वाले हैं। और अगर आप फैंटेसी टीम बनाते हैं तो मैं कहूँगा कि इस मैच में स्टार्क को आप कप्तान बना दीजिए, क्योंकि दो मैचों में बहुत पिटाई हो चुकी है। अब स्टार्क की बारी है यार, कहीं ना कहीं उनके ऊपर भी प्रेशर तो होगा ना पच्चीस करोड़ के प्राइस टैग का। तो मुझे लग रहा है कि इस मैच में मिचेल स्टार्क का बोलबाला देखने को मिलेगा, वो अच्छी गेंदबाजी करेंगे और दिल्ली को परेशान भी करेंगे। अब आपको क्या लगता है इस मैच को लेकर, दिल्ली कैपिटल्स मैच जीतेगी या फिर कोलकाता नाइट राइडर्स जीत की हैट्रिक लगाएगी? आपको आपके लिए इस मैच में फेवरेट टीम कौन सी होने वाली है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दें। और जैसा कि मैंने शुरुआत में भी कहा था, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से News Nation को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि पूरे आईपीएल आपको News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग यूं ही जारी रहेगा।